तो पहला प्रश्न है, महाकाव्य तथा पुराणों में भारत को किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए, भारत को जाना जाता है महाकाव्य और पुराणों में भारत का देश, भारत का देश अर्थात भारतवर्ष के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में समुद्र तक फैला है ये उपमहाद्वीप भारतवर्ष के नाम से ज्ञात है, जिसे महाकाव्य तथा पुराणों में भारतवर्ष अर्थात भारत का देश कहा गया है। यहाँ के निवासियों को भारती, यहाँ के निवासियों को भारती अर्थात भारत की संतान कहा गया है। यूनानियों ने भारत को इंडिया तथा मध्यकालीन मुस्लिम इतिहासकारों ने इसे हिंद अथवा हिंदुस्तान के नाम से संबोधित किया है। सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा भारत को क्या कहा गया है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्राचीन पुराण है? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कौन सा सबसे प्राचीन पुराण है? तो सबसे प्राचीन पुराण है मत्स्य पुराण। सबसे प्राचीन पुराण है मत्स्य पुराण। देव पुराण नाम का कोई पुराण नहीं था। तो देखिए, पुराणों में सबसे प्राचीन पुराण है मत्स्य पुराण, जो कि प्रमाणिक है। अगला प्रश्न है, स्त्रियों की सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति किस संहिता से प्राप्त होती है? मुंडक उपनिषद, मैत्रेयी संहिता से, जय संहिता से या ऋग्वेद से? तो देखिए, स्त्रियों की जो सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति है वो मैत्रेयी संहिता से प्राप्त होती है। किससे? मैत्रेयी संहिता से। और महाभारत को जय संहिता भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, इसका एक्सप्लेनेशन देख लो। स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई जो स्थिति है मैत्रेयी संहिता से प्राप्त होती है। मैत्रेयी संहिता में शराब, जुआ की भांति स्त्री को पुरुष का तीसरा मुख्य दोष बताया गया है। देखिए कितनी गलत बात है ये और कितना बाह्य आडंबर है, कुरीतियाँ हैं पुराने समय की, कि शराब और जुए की भांति ही स्त्री को समझा गया है तीसरी स्थिति के रूप में मैत्रेयी संहिता में। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी स्मृति सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक है? सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक स्मृति कौन सी है? मनुस्मृति। कौन सी है? मनुस्मृति। जातक स्मृति तो कोई स्मृति नहीं है, जातक तो कथाएं हैं ना, बुद्ध के जीवन को जो बताती हैं। देव स्मृति भी कोई स्मृति नहीं है। तो देखिए, स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक जो स्मृति है वो मनुस्मृति है। यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है। नारद स्मृति गुप्त युग के विषय में जानकारी प्रदान करती है। जातक तथा देव जैसी कोई भी स्मृतियां नहीं थीं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें अरबों की सिंध पर विजय का वृत्तांत सुरक्षित है? मतलब इनमें से किसमें, इनमें से किसमें अरबों की सिंध, अरबों ने ना सिंध पर विजय प्राप्त की थी, तो उसका वर्णन कहाँ से मिलता है हमको? तो ये मिलता है चचनामा से। कहाँ से मिलता है? चचनामा से। और कल्हण के द्वारा लिखी गई राजतरंगिणी में कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। गोदान प्रेमचंद का उपन्यास है जिसमें होरी और धनिया की कहानी है। और अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा लिखा गया जो मौर्य समाज या साम्राज्य के बारे में, मौर्ययुगीन साम्राज्य के बारे में और मौर्य से जो पहले साम्राज्य था उसके बारे में जानकारी यहाँ से मिलती है अष्टाध्यायी की पाणिनि से। तो देखिए अरबों की सिंध पर विजय का जो वृत्तांत है वो चचनामा में सुरक्षित है, चचनामा से मिलता है। चचनामा के लेखक हैं अली अहमद। क्या हैं चचनामा के लेखक? अली अहमद हैं। कल्हण द्वारा रचित पुस्तक राजतरंगिणी में कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। पाणिनि द्वारा रचित अष्टाध्यायी संस्कृत व्याकरण की प्रथम पुस्तक है। इससे मौर्य के पहले का इतिहास तथा मौर्ययुगीन राजनीतिक अवस्था की जानकारी हमको प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? भौतिक भूगोल का जनक पेलियोडोनियम को कहा जाता है। भूगोल का जनक हिकेटियस को कहा जाता है। वर्तमान भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट को कहा जाता है। विश्व मानचित्र का निर्माता स्ट्रैबो। तो देखिए पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है। विश्व मानचित्र का निर्माता स्ट्रैबो नहीं है, स्ट्रैबो को नहीं कहा जाता, गलत है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। विश्व मानचित्र का जो निर्माता है वो है अलेक्जेंडर सॉरी एनेक्सीमेंडर। विश्व मानचित्र का निर्माता है एनेक्सीमेंडर, जबकि स्ट्रैबो जो है ना, स्ट्रैबो ये भौगोलिक विश्वकोश का रचनाकार है। किसका? भौगोलिक विश्वकोश का रचनाकार है। इस तरह के प्रश्न ही सीधे सीधे पूछ ले जाएंगे, अच्छे से रिवीजन करते रहिए। भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है, भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? यह कथन निम्नलिखित में से किसका है कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है? यह कथन है आर्थर होम्स का। किसका कथन है ये? आर्थर होम्स ने कहा था ऐसा। तो देखिए कुछ कथन हैं वैज्ञानिकों के। भूगोल पृथ्वी, यह है देखिए भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। ये किसने कहा है? आर्थर होम्स ने कहा है। टालमी ने भी कुछ कहा है यहाँ पर, भूगोल पृथ्वी की झलक को स्वर्ग में देखने वाला आभा में विज्ञान है।
स्ट्रेबो ने क्या कहा है देख लेते हैं। भूगोल एक ऐसा स्वतंत्र विषय है जिसका उद्देश्य लोगों को विश्व आकाशीय पिंडों, स्थलों, महासागरों, जीव जंतुओं, वनस्पतियों, फलों तथा भूत धरातल के क्षेत्रों में देखे जाने वाली प्रत्येक अन्य वस्तु का ज्ञान प्राप्त करना है। स्ट्रेबो ने ऐसा कहा है। कार्ल रिटर ने भी कुछ कहा है। क्या कहा कार्ल रिटर ने? भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त लक्षणों, घटनाओं तथा उसके अंतः संबंधों का अध्ययन किया जाता है। कार्ल रिटर ने ऐसा कहा है। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड के निरंतर विस्तार के साक्ष्य जुटाने में निम्नलिखित में से किसका योगदान है? ब्रह्मांड के निरंतर साक्ष्य जुटाने में निम्नलिखित में से किसका योगदान है? तो ये योगदान है एडविन हब्बल का। किसका योगदान है? Edwin Hubble. तो देखिए भाई, ब्रह्मांड के निरंतर विस्तार के साक्ष्य जुटाने में एडविन हब्बल का योगदान उल्लेखनीय है। ब्रह्मांड के निरंतर विस्तार के साक्ष्य के रूप में अंतरिक्ष में सूक्ष्म तरंगों की उपस्थिति का पता चलना, अंतरिक्ष में रेड शिफ्ट परिघटना का अवलोकन तथा आधुनिक अध्ययनों में देखा जाए तो सुपरनोवा का अंतरिक्ष में विस्फोट होना भी ब्रह्मांड के विस्तार के साक्ष्य के रूप में जानकारी देता है। और यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा जैसी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है और स्टेट PCS के लिए भी। यूपीएससी में तो ये पूछ रखा है, अभी पूछा पिछले एक दो साल वर्षों में। आकाशगंगा की सबसे नज़दीक मंदाकिनी को क्या नाम दिया गया बताइए। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। आकाशगंगा की सबसे नज़दीकी मंदाकिनी को क्या नाम दिया गया है? ये नाम दिया गया देवयानी। देवयानी या एंड्रोमेडा आकाश के आकाशगंगा की सबसे नज़दीक की गैलेक्सी है। तो देखिए आकाशगंगा की सबसे नज़दीकी मंदाकिनी को देवयानी मतलब एंड्रोमेडा नाम दिया गया है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ब्रह्मांड का व्यास दस की घात आठ प्रकाश वर्ष है। ब्रह्मांड में अनुमानित सौ अरब मंदाकिनी मतलब गैलेक्सी हैं। प्रत्येक मंदाकिनी में अनुमानित सौ अरब तारे हैं। एक एक मंदाकिनी में सौ अरब तारे हैं और सौ अरब मंदाकिनियाँ हैं। देखिए ब्रह्मांड में तो कितना बड़ा है हमारा ब्रह्मांड। उपरोक्त सभी के सभी कथन सही हैं यहाँ पर, इसका आंसर हो जाएगा डी। देखिए बैंकिंग हो गया, बीमा हो गया, चिकित्सा, शिक्षा, पर्यटन आदि किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो देखिए प्राथमिक क्षेत्र तो ये हो नहीं सकते। प्राथमिक क्षेत्र में तो वो आते हैं ना जो सीधे ज़मीन से निकलती हैं चीज़ें, जैसे चावल हो गया, कृषि हो गया, एग्रीकल्चर, पशुपालन, ये सब कुछ आता है प्राथमिक क्षेत्र में। ये तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं ये। तो देखिए तृतीयक क्षेत्र, इस क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की सेवाओं का उत्पादन किया जाता है, जैसे बीमा हो गया, बैंकिंग, चिकित्सा, शिक्षा, पर्यटन।
और इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है। अगर प्रश्न इस तरह से आ जाए कि बीमा, बैंकिंग, चिकित्सा, शिक्षा, पर्यटन ये किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, तो ये सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगर सेवा क्षेत्र नहीं है तो सेवा क्षेत्र है तो कैसा क्षेत्र है? तृतीयक क्षेत्र है। सेवा क्षेत्र नहीं है तो भी तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तीन क्षेत्रों में बांटा, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। बारहवां प्रश्न है, आर्थिक विकास निम्नलिखित में से किन किन मदों को सम्मिलित किया जाता है? आर्थिक विकास, आर्थिक विकास निम्नलिखित में से किन किन मदों को सम्मिलित किया जाता है? एक छोटी सी चीज़ यहाँ पे छूट गई। आर्थिक विकास में निम्नलिखित में से किन किन मदों को सम्मिलित किया जाता है? साक्षरता दर को सम्मिलित किया जाता है, जीवन प्रत्याशा को भी सम्मिलित किया जाता है, पोषण स्तर को भी सम्मिलित किया जाता है, सभी को सभी को सम्मिलित किया जाता है, शिक्षा को भी सम्मिलित किया जाता है। तो देखिए, आर्थिक विकास की धारणा आर्थिक समृद्धि की धारणा से अधिक व्यापक है। आर्थिक विकास सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, गुणात्मक एवं परिमाणात्मक सभी परिवर्तनों से संबंधित है। आर्थिक विकास तभी कहा जाएगा जब जीवन की गुणवत्ता में सुधार हो। आर्थिक विकास की माप में अनेक तथ्य सम्मिलित किए जाते हैं, जैसे सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक संस्थाओं के रूप में परिवर्तन। शिक्षा आती है इसमें, साक्षरता दर भी आती है, जीवन प्रत्याशा कैसी है, पोषण का स्तर कैसा, स्वास्थ्य सेवाएं कैसी हैं, प्रति व्यक्ति उपभोग दर कितनी है, ये सारी की सारी चीज़ें आती हैं आर्थिक विकास में। और मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न PCS में बहुत पूछे जाते हैं। तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई के रूप में परिभाषित किया है? गरीबी के विरुद्ध लड़ाई के रूप में परिभाषित किया है आर्थिक विकास को, ये किया है प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने, नहीं किया है, ये किया है महबूब उल हक ने। तो जागते रहिए, महबूब उल हक ने किया है ये। तो भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने आर्थिक विकास को आधिकारिकता तथा क्षमता के विस्तार के रूप में परिभाषित किया है, जिसका तात्पर्य जीवन पोषण, आत्मसम्मान तथा स्वतंत्रता से है। और प्रश्न में पूछा गया है कि गरीबी के विरुद्ध आर्थिक विकास को महबूब उल हक ने किया है। तो महबूब उल हक ने आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई के रूप में परिभाषित किया है, चाहे गरीबी किसी भी रूप में क्यों ना हो। क्वेश्चन नंबर 14 है, इनमें से किसे राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता माना जाता है, जिन्हें इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया जा चुका है? राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता कौन है इनमें से? साइमन कुजनेट्स। कौन है? साइमन कुजनेट्स। तो साइमन कुजनेट्स को राष्ट्रीय आय लेखांकन, राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता माना जाता है, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया जा चुका है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है, मतलब सही नहीं है फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के बारे में। तो इस योजना के दौरान राष्ट्रीय आय में अठारह प्रतिशत की तथा प्रति व्यक्ति आय में ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, करेक्ट हुई थी। इस पंचवर्षीय योजना में कृषि को उच्च उत्पादकता दी गई, देखिए ये भी करेक्ट है। इस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था के संतुलित विकास की प्रक्रिया आरंभ करना था, ये भी करेक्ट है। इस पंचवर्षीय योजना या यह पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। देखिए गलत है इसमें सी, क्योंकि पीसी महालनोबिस मॉडल पर तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना आधारित थी, हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी प्रथम पंचवर्षीय योजना। सी गलत है इसका। निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे? संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए इंपॉर्टेंट है सबके सब, एक एक करके देख लीजिए इनको। तो संचालन समिति थी एक संविधान सभा की, उसके थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संघीय संविधान समिति के थे जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति के सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति के भीमराव अंबेडकर। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है ये। संघ शक्ति समिति जवाहरलाल नेहरू हैं, ध्यान रख देना। संघ शक्ति समिति के भी जवाहरलाल नेहरू हैं और संचालन समिति के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। संघ संविधान समिति और संघ शक्ति समिति दोनों के जवाहरलाल नेहरू हैं। मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी जो परामर्श समिति थी उसके वल्लभ भाई पटेल हैं। वल्लभ भाई पटेल दो के हैं, एक प्रांतीय संविधान समिति के हैं और मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति के भी हैं। राष्ट्रीय ध्वज संबंधित तदर्थ समिति के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं और मौलिक अधिकार उप समिति थी एक और अल्पसंख्यक उप समिति थी एक। मौलिक अधिकार उप समिति थी उसके हैं जे बी कृपलानी और एक अल्पसंख्यक उप समिति थी उसके हैं एच सी मुखर्जी, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, सत्रहवां प्रश्न है। अपशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं, राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित प्रक्रिया, संघ एवं राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन, संघात्मक विशेषताएं किस देश के संविधान से ली गई हैं? देखिए कितनी चीज़ें हो गई, वन टू थ्री फोर, चार चीज़ें हैं ये, ये कनाडा के संविधान से ली गई हैं सबकी सब। तो संघात्मक विशेषताएं, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र सरकार के पास होंगी, राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित प्रक्रिया, संघ एवं राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन होगा, कनाडा के संविधान से लिया गया है। आपातकालीन उपबंध जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं, याद रखना, जर्मनी के संविधान से। और मौलिक कर्तव्य सोवियत संघ रूस के संविधान से।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम आठवीं अनुसूची में भाषाओं के जोड़े जाने से संबंधित नहीं है? नहीं है। देखिए, जो हमारा मूल संविधान था उसमें उसकी जो आठवीं अनुसूची थी, मूल संविधान में पहले तो हमारे आठवीं अनुसूची थी, आठ अनुसूचियां थीं। आठवीं अनुसूची में भाषाओं से संबंधित प्रावधान है और मूल संविधान में चौदह भाषाएं थीं। कितनी भाषाएं थीं? चौदह भाषाएं थीं। उसके बाद इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ, भाषा से संबंधित सिंधी भाषा जोड़ी गई। उसके बाद इकहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ, तीन भाषाएं जोड़ी गईं। उसके बाद बयानवां संविधान संशोधन हुआ, इसमें चार भाषाएं जोड़ी गईं। और प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम आठवीं अनुसूची से संबंधित नहीं है, भाषाओं से संबंधित नहीं है, ये है नवीं अनुसूची से संबंधित जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। बहुत पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा नवीं अनुसूची जोड़ी गई, तो प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम इसका आंसर हो जाएगा वैसे सी, क्योंकि ये नवीं अनुसूची से संबंधित है, आठवीं अनुसूची से संबंधित नहीं है। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्तमान में बाईस भाषाएं हैं। मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में चौदह भाषाएं थीं। एक संविधान संशोधन अधिनियम होता है इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, इसमें सिंधी भाषा को जोड़ा गया। इसके बाद होता है इकहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम, इसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा को जोड़ा गया। इसके बाद होता है बयानवा संविधान संशोधन अधिनियम, इसमें बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली को जोड़ा गया। वर्तमान संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं। कितनी? बाईस भाषाएं। प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम नवीं अनुसूची से संबंधित है, जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, आठवीं अनुसूची से नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, हर्मिट ऑफ शिमला किसको कहा जाता है? रोहतांग दर्रे को, बारलाचला दर्रे को, ए ओ ह्यूम को या फिर लॉर्ड कर्जन को? तो हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है एलन ऑक्टेवन ह्यूम, मतलब A O Hume, Allan Octavian Hume, A O Hume इनका पूरा नाम है। तो hermit of Shimla A O Hume को कहा जाता है। उत्तर प्रदेश PCS, मध्य प्रदेश PCS का इम्पोर्टेंट और पालतू क्वेश्चन है, बहुत इसको रिपीट करते हैं ये लोग। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। वर्तमान में राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है भाई? कितनी तनख्वाह मिलती है राष्ट्रपति को वर्तमान में? बहुत ज़्यादा तनख्वाह देखिए, पाँच लाख रुपए का वेतन मिलता है राष्ट्रपति को इस समय। उपराष्ट्रपति को है चार लाख रुपए का वेतन। तो वर्तमान में राष्ट्रपति को पाँच लाख रुपए का मासिक वेतन मिलता है। तो राष्ट्रपति जी को मिल गया मासिक वेतन पाँच लाख रुपए का। और यहाँ पर जो इन्हीं के वेतन के साथ ही हमारा जो टेस्ट का अंतिम प्रश्न है वो भी समाप्त होता है।